हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं Class 7 की इंग्लिश के Chapter 5 को, जो है The Bear Story. इस कहानी में हमें एक भालू के बारे में बताया गया है जो जब बहुत ही छोटा था तो जंगल में वो भूख के वजह से अधमरी स्थिति में था। तो उस समय एक लेडी को यह दिखता है, तो उस लेडी ने इस भालू को बचा लिया था और इसे अपना पेट बना लिया था, यानी इसे पाल लिया था। तो यहाँ हम लोग दो चीज़ों को देखने वाले हैं, पहला इस भालू के बारे में और दूसरा हम लोग देखेंगे कि एक बार इस लेडी के पीछे एक दूसरा भालू पड़ जाता है जिसे ये अपना पेट समझ करके उसको बिना डरे पीट देती है। तो चलो इन दोनों चीज़ों को हम लोग आगे देखने वाले हैं। चैप्टर को तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ बताया गया कि एक लेडी थी जो एक पुराने से मैनोर में रहती थी। मैनोर का अर्थ होता है कि एक बड़ा सा घर जिसके आसपास में बहुत खाली ज़मीन हो। तो ये मैनोर एक बड़े से जंगल के बॉर्डर यानी किनारे पर था। इस मैनर में रहने वाली जो लेडी थी उसका एक पेट था भालू, जिसे वो बहुत ही प्यार करती थी। यह भालू उसे जंगल में मिला था जब वो बहुत ही छोटा था और भूख की वजह से अधमरी हालत में था। तो उस समय इस लेडी और इस लेडी की एक बूढ़ी कुक है, उन दोनों ने मिल करके बोतल की मदद से, बोतल का यहाँ पे अर्थ हुआ कि जैसे जो इंसान के बच्चे होते हैं उसे वो लोग बोतल से दूध पिलाते हैं, तो सेम उस भालू के बच्चे को इन्होंने दो बोतल से दूध पिला करके बड़ा किया था, उसे बचाया। तो ये कुछ साल पहले की बात है। अब वो भालू बहुत ही बड़ा हो गया है, वो बहुत ही स्ट्रांग हो गया है और उसे इतना ताकत है कि वो एक गाय को मार करके और अपने पंजों की मदद से उस गाय को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह तक ले जा सकता है। बट वह ऐसा नहीं चाहता था क्योंकि वो इतना एमिएबल यानी इतना फ्रेंडली था कि वो किसी को सोच भी नहीं सकता था हार्म करने की, चाहे वो एक इंसान हो या एक बीस्ट हो। बीस्ट मतलब वही जानवर हो। यह अपने कैनल, कैनल का अर्थ होता है पेट हाउस, यानी इसमें कुत्ते और बिल्ली को रखते हैं। तो वैसा ही इसका भी एक घर था जिसके बाहर बैठ करके ये अपने स्मॉल इंटेलिजेंट आइज, यहाँ पे इंटेलिजेंट कहा गया है इसको समझदार बताने के लिए कि ये अपने छोटे समझदारी भरे आंखों से एमिकेबली यानी बहुत ही पीसफुली जो पास में फील्ड था जहाँ पर कैटल्स यानी जो गाय बैल चर रहे थे उन्हें ये देख रहा होता है। आगे बताया हुआ है कि तीन सैगी, सैगी का मतलब जिनके बाल बिखरे हुए हैं, ऐसे माउंटेन पोनीज, पोनीज का मतलब हुआ कि ऐसे हॉर्स के ब्रीड जो नॉर्मल हॉर्स से थोड़े छोटे होते हैं। तो ऐसे तीन माउंटेन पोनीज हैं जिनके बाल सैगी हैं यानी बिखरे हुए हैं, वो बिल्कुल भी बुरा नहीं मानते हैं जब भी यह भालू अपनी मिस्ट्रेस के साथ इनके स्टेबल, स्टेबल का मतलब होता है अस्तबल में आता है, चाहे वो घूमने के लिए क्यों ना आता हो। देखो यहाँ पे एक बात कही जा रही है कि यह भालू सफल करते हुए आता है। सफल का अर्थ होता है कि चलते हुए अपने पैर को घसीटते हुए चलना धरती पर। अब आगे ये भी कहा जा रहा है कि जो बच्चे हैं वो इसकी पीठ पर राइड करते हैं और एक से ज़्यादा बार देखा गया है कि जब भी यह भालू अपने कैनल में यानी घर में सो रहा होता है तो कुछ बच्चे भी इसके पंजे के बीच में सो रहे होते हैं।
तीन डॉग्स के बारे में बताया गया है जो इसके साथ हर तरह के गेम खेलते हैं। जैसे कि कभी कोई डॉग इसकी कानों को खींचता है तो कभी जो इसका स्टम्प ऑफ ए टेल, यानी कि इसका जो पूंछ है वो बहुत ही छोटा है बट मोटा पूंछ है जिसे बड़े कुत्ता घींचा होता है। तो ये डॉग्स इसे हर तरीके से परेशान करते हैं बट भालू बुरा बिल्कुल भी नहीं मानता है। अब देखो इसने कभी भी मीट नहीं खाया था, ये सेम वही फूड खाता था जो डॉग्स खाते हैं और अक्सर उन्हीं की सेम प्लेट में यानी उन्हीं की प्लेट में खाता था। अब देखो डॉग्स तो मीट खाते हैं बट यहाँ पर पता नहीं क्यों लिखा है कि ये मीट नहीं खाया था, यानी हो सकता है कि ये जो डॉग्स की बात की जा रही है कहानी में वो मीट नहीं खा रहे होते हैं, ठीक है। ये जैसे खा रहा होता है ब्रेड, परेज यानी दलिया, पटैटो, कैबेज और टर्निप यानी कि सलजम। इसका बहुत ही फाइन एपेटाइट था। एपेटाइट मतलब होता है भूख, हंगर, यानी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा खाना खाता था। इसलिए इसकी जो दोस्त थी जो है वो कुक, वो हमेशा यह देखती थी कि इसे भर पेट खाना मिले। अब देखो चैप्टर में बोला जा रहा है कि बेयर्स सारे वेजिटेरियंस होते हैं अगर उन्हें एक चांस यानी मौका दिया जाए तो, क्योंकि उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद है वो है फ्रूट। जैसे इसके बारे में बताया जा रहा है कि जब भी ऑटम का महीना आता तो यह बैठ करके ऑर्चर्ड में यानी जो फल के बगीचे थे उसमें जो भी पके हुए एप्पल्स होते थे उन्हें अपने विस्टफुल आइज से देखता था। विस्टफुल आइज का मतलब हुआ कि एक इच्छा भरी उदास आंखों से, इच्छा थी उसकी उन सेब को खाने की और उदास इसलिए क्योंकि अभी उसका परमिशन नहीं था कि वो उन्हें जाकर के खा सके। लेकिन जब ये यंग था यानी जब ये छोटा था तो इसका ये जो इच्छा है उसे खाने का, ये जो टेम्पटेशन था, इसे वो रोक नहीं पाता है और दौड़ता हुआ उस बगीचे में जा कर के पेड़ पे चढ़ता है और फल को तोड़कर खाने लग जाता है। देखो भालू दिखने में बहुत ही क्लमजी यानी बेढंगा ऐसा दिखता है जैसे मान लो वो कोई भी काम सही से नहीं करते हैं और उनके मूवमेंट्स बहुत ही स्लो दिखते हैं। लेकिन अगर आप एक एप्पल ट्री को लेकर के ट्राई करते हो, यहाँ कहने का मतलब हुआ कि अगर आप एक ऐसा गेम रखते हो जिसके अंदर एक एप्पल ट्री है जिसके ऊपर चढ़ करके आप बोलते हो एक स्कूल के लड़के की और एक भालू को कि कौन पहले चढ़ करके फल को तोड़ के खाएगा, तो आप देखिएगा भालू जीत जाएगा। तो यहाँ पे हमें एक फैक्ट बता दिया गया भालू के बारे में। बट यहाँ कहा जा रहा है कि बचपन में भले वो अपने इस चाहत को ना रोक पाया और जा करके पेड़ पे चढ़ करके वो सेब खा लिया था, लेकिन अब वो समझ गया था कि ऐसा करना लॉ के खिलाफ है। ऐसा इसलिए लिखा जा रहा है क्योंकि उसे पनिशमेंट मिल चुका था ऐसा करने का, इसलिए अब वो ऐसा नहीं करता है। भले वो बैठ करके उन पेड़ की तरफ देखता है और देखता है एक ऐसे पेड़ पे से एप्पल टूट करके नीचे गिर रहा है। देखो इसको मध बहुत पसंद था और एक दिन तो बी हाइव्स यानी मधुमक्खी का जो छत्ता होता है उसे लेकर के कुछ डिफ़िकल्टीज आ गई थी। यानी कि जो मधुमक्खी का छत्ता होता है जिससे लोग मध निकालने के लिए रखते हैं, तो उसने कभी मधुमक्खी के छत्ते को तोड़ करके उससे मध निकाल के खा लिया होगा और इस वजह से इसे उस समय फिर से पनिशमेंट मिली थी। पनिशमेंट के तौर पर इसे दो दिन के लिए चेन से बांध दिया गया था, यानी फ्रीली नहीं घूमने दिया जा रहा था यहाँ वहाँ। और उस समय इसके नाक से ब्लीडिंग भी हो रही थी। ब्लीडिंग क्यों हो रही थी, क्यों खून आ रहा था वो नहीं बताया गया है, लेकिन इस पनिशमेंट के बाद से उसने कभी ऐसा हरकत दोबारा नहीं किया। नॉर्मली देखा जाए तो इसे दिन के वक्त में कभी भी चेन से नहीं बांधा जाता था, इसे बस रात में चेन से बांध दिया जाता था, जो सही भी था।
क्योंकि जैसे डॉग्स होते हैं जिन्हें अगर आप ज़्यादा चेन से बांध करके रखो तो बहुत ही चिड़चिड़े हो जाते हैं, थोड़े गुस्सैल हो जाते हैं। तो उसी तरह भालू का भी था कि उससे भी अगर आप ज़्यादा बांध कर रखो तो वो भी इस टाइप से हो जाएंगे। इसलिए इसे दिन में खुला रखा जाता था, बस रात में। इसे संडे के दिन भी बांधा जाता था क्योंकि उस दिन जो मिस्ट्रेस है यानी वो जो लेडी है उसकी एक शादीशुदा बहन है, उसके पास वो मिस्ट्रेस जाती थी हर दोपहर में उसके साथ वक्त बिताने के लिए, क्योंकि उसकी बहन एक खाली घर में अकेले रहती थी। उसकी बहन माउंटेन लेक यानी पहाड़ों पे जो लेक होता है उस लेक के दूसरे तरफ थी। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि वहाँ जाने के लिए मिस्ट्रेस को लगभग एक घंटे की वॉक करनी पड़ती है एक डेंस यानी घने जंगल में। लेकिन उस घने जंगल से भालू को ले जाना ये बिल्कुल सही नहीं था, क्योंकि इस भालू का टेम्पटेशंस बहुत था, यानी इसकी इच्छा बहुत थे। अगर जंगल में इसे ले जाया जाता तो वहाँ पर इसे बहुत सारी और नई नई चीज़ें खाने की दिखती, अलग अलग जानवर दिखते, तो इससे वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता था। और इसलिए मिस्ट्रेस कहती हैं कि एक सेफ साइड में रहते हुए वो इसे बांध दिया करती थी संडे के दिन, ताकि वो यहाँ वहाँ ना घूमे। ये कहती हैं आगे कि ये बहुत ही बैड सेलर है। बैड सेलर यानी जो बहुत बुरे नाव चलाने वाले होते हैं, क्योंकि एक बार ये लोग कहीं जा रहे होंगे नाव से, हो सकता है ये लोग जो माउंटेन लेक से उसी को किसी को क्रॉस कर रहे हो, तो एक बार ये लोग जब नाव पर थे तो एक तेज़ हवा का झोंका आता है और इससे वो भालू डर करके पूरे नाव को ही पलट देता है। तो मिस्ट्रेस को और फिर ये भालू दोनों को तैर करके किनारे पर जाना पड़ता है। तो यही कुछ कारण था जिसके वजह से भालू को संडे के दिन मिस्ट्रेस बांध देती थी, और भालू भी ये जानता था कि उसे क्यों बांधा जा रहा है। भालू को बांधने के बाद मिस्ट्रेस उसे एक सिर पर फ्रेंडली टैप करती थी और कहती थी कि मेरे जाने के बाद अगर तुम अच्छे से रहे तो मैं आकर के तुम्हें एक एप्पल दूंगी। तो जब उसकी मिस्ट्रेस उसे कहती है कि देखो तुम मेरे साथ वॉक पर नहीं जा सकते हो, तब वो बहुत ही सॉरी और रिजाइंड फील करता है एक डॉग की तरह। सॉरी का मतलब है कि दुखी फील करता है और रिजाइन मतलब कि वो सोचता है कि अच्छा वो कुछ कर भी नहीं सकता है, तो वो शांति से वहीं पर रहता है। सेम ऐसे ही एक संडे को मिस्ट्रेस जाने वाली थी तो वो इसे चेन से बांध देती हैं। फिर जैसे ही वो जंगल में आधे रास्ते में पहुंच जाते हैं तो वहाँ पर उन्हें कुछ पेड़ के ब्रांचेस यानी टहनी टूटने की आवाज़ आती है। तो ये उस समय देखती है पीछे मुड़ करके जो विंडिंग फुटपाथ था इनके पीछे। देखो जंगल में सीधा रास्ता तो होता नहीं है, तो विंडिंग फुटपाथ का मतलब है जैसे घुमावदार जो रास्ते हैं, तो उस पर पीछे वो देखती है और बहुत डर जाती है जब उनको दिखता है कि एक भालू उनके पास फुल स्पीड में आ रहा है। देखो भालू देखने में भले लगते हो कि वो बहुत ही स्लो मूव कर रहे हैं, मतलब आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, बट एक्चुअल में उनका ये जो सफल करना होता है यानी वो पैरों को धरती पे घसीटते हुए चलते हैं, बट ये जो उनका सफल करना हुआ ना, ये एक ट्रॉटिंग हॉर्स से भी ज़्यादा फास्ट होता है। ट्रॉटिंग का मतलब हुआ घोड़े अपने पैरों को घसीटते नहीं हैं, वो उठा करके पैरों को दौड़ते हैं। देखो इसलिए अगर सिंपल में कहा जाए तो अगर थोड़ी दूर का रास्ता कवर करना हो तो एक भालू हॉर्स से तेज हो सकता है, बट लॉन्ग डिस्टेंस को देखा जाए, लंबी दूरी हो तो घोड़ा हमेशा जीतेगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा इंडोरेंस होता है, वो स्पीड बढ़ाते जाएगा। लेकिन शॉर्ट डिस्टेंस में एक भालू बहुत तेज़ी में स्पीड पकड़ लेता है, तो इसलिए कहा जा रहा है कि भालू भी बहुत तेज़ जो होते हैं मूव करते हैं।
तो एक मिनट के अंदर यह भालू लेडी के पास पहुंच गया था और ये बहुत ही पेंटिंग यानी हाँफ रहा था और स्निफिंग कर रहा था, यानी उस लेडी को सूंघ रहा था। और फिर एक डॉग की तरह जो है उसके लेडी के हील्स के पास यानी ऐसे बैठ गया था जैसे डॉग बैठ जाते हैं। लेडी इसे देख करके बहुत गुस्सा हुई क्योंकि वो पहले ही लंच के लिए लेट थी और उनके पास अब टाइम नहीं था कि इस भालू को, उनको लग रहा होता है कि भालू इनका पेट है, तो वो सोचे थे कि अब उनके पास टाइम नहीं है कि वो इसे वापस घर पर छोड़ करके आए और ये ले करके भी नहीं जाना चाह रही थी अपने बहन के घर पर इसे। अब रीजंस बहुत सारे हो सकते हैं कि वहाँ पर जाकर ये प्रॉब्लम क्रिएट कर दे या फिर जंगल से आते हुए कुछ इसको हो जाए या फिर कुछ मतलब बहुत है, जानवर सब दिख जाए, इन सब चीज़ों को लेकर के। तो वो यहाँ पर कहती हैं कि ये बहुत ही नॉटी था इसका, मतलब वो समझ रहे थे कि ये इसका पेट है, कि वो इनकी बात को डिसोबे करता हुआ चेन से निकल करके यहाँ तक इनके पास पहुँच गया। तो बहुत ही सीवरेस्ट यानी कठोर आवाज़ में से चिल्लाते हुए से बोलती है कि अभी तुम इसी वक्त वापस जाओ, और उसे अपने पैरासोल यानी जो उनके पास अम्ब्रेला था उससे मिनेंस करती है, उसे डराती धमकाती है कि अब भी वापस जाओ घर। वो वहाँ पर भालू रुकता है एक मोमेंट के लिए और अपने कनिंग आईज से यानी वो ऐसे देख रहा होता है लेडी की तरफ, बट वो वापस नहीं जाना चाह रहा होता है और वो स्निफ करता रहता है यानी सूंघ रहा होता है लेडी के आसपास में। लेडी देखती है कि उसके पास उसका जो नया कॉलर उसे दिया गया था भालू को, वो भी उसने खो दिया है। तो वो और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और अपने उस पैरासोल अम्ब्रेला से उसके नाक पर मारती है इतना जोर से कि उसके नाक के दो टुकड़े हो जाते हैं, यानी उसका हड्डी को ब्रोक कर जाता होगा। तो देखो इसे सुन के अफसोस हो रहा है, बट वो भालू रुक जाता है और अपने सिर को हिलाते हुए अपने मुंह को बहुत बार खोलता है और लग रहा होता है जैसे मानो कुछ कहना चाह रहा हो। फिर वो मुड़ता है और पैरों को सफल करते हुए जहाँ से वो आया था वहीं पर वो चला जाता है और वो लेडी को देखता रहता है जब तक कि वो लेडी को खो ना दे, यानी वो आगे बढ़ता रहता है और देखता रहता है जब तक कि उसकी नज़रों से वो ऐसे दिखना बंद ना हो जाए। लेडी जब शाम के वक्त में घर आती है वापस, तो जो भालू था वो अपने यूजुअल कैनल यानी उसका जो घर था उसके बाहर बैठा हुआ था और बहुत ही सॉरी फील कर रहा था खुद के लिए, यानी वो दुखी था कि वो घूम फिर नहीं पाया और समथिंग ऐसा। लेडी उसके पास बहुत ही गुस्से में जाती है और उसको जा कर के डांटना शुरू कर देती है, बहुत ही वही सीवियरली यानी कठोर तरीके से बहुत ज़्यादा डांटती है और कहती है कि उसे दो दिन के लिए और चेन में बंधा रहना पड़ेगा, यानी एज ए पनिशमेंट। तभी जो ओल्ड कुक थी जो कि भालू को बहुत प्यार करती थी, मानो ऐसे कि वो भालू इनका खुद का बेटा हो, वो किचन से बहुत ही गुस्से से बाहर आती है और कहती है मिसेस आप इसे क्यों डांट रही हो, ये पूरा दिन बहुत ही अच्छे से रहा एक गोल्ड की तरह। अब गोल्ड का रेफरेंस दिया गया यानी बहुत ही प्योरिटी का बात होता है कि वो बहुत ही अच्छे तरीके से रहा बिना कोई शरारत वगैरह किए। और उसका जो कहती है ब्लेस हिम, देखो बाहर के लोग ब्लेस हिम बहुत कहते हैं एक दूसरे को, क्योंकि वो कहना चाहते हैं कि भगवान इसको सही सलामत रखे ऐसा।
फिर वो कहते हैं कि वो यहाँ पर पूरे दिन इसी तरह शांति से बैठा रहा अपने हॉन्चेस को, हॉन्चेस मतलब बटक होता है कि एक ही पोजीशन में बैठा रहा, एज मीक यानी शांत और सही तरीके में, मतलब बिना कोई कुछ आवाज़ वगैरह के एकदम सभ्य तरीके में वो बैठा रहा जैसे कोई एंजल हो। अब यहाँ पे एंजल का रेफरेंस पता नहीं क्यों दिया गया, बट आप ऐसे समझ सकते हो कि वो एक स्टैचू की तरह मानो शांति से बैठा हुआ गेट की तरफ ही देख रहा था कि कब जो इसकी मिस्ट्रेस है, जो लेडी है, वो वापस आएंगी। तो यही वो ओल्ड लेडी कहती है कि आपका इंतजार में वो बैठा हुआ था। तो देखो इस तरह ये चैप्टर होता है ख़त्म। इसके जो राइटर वो है एक्सल म्यून थे। देखो इस चैप्टर के अंदर, इसके अंदर कुछ कन्फ्यूजन्स क्रिएट होते हैं। पहला ये कि क्या जो जंगल में इन्हें भालू मिला था वो दूसरा भालू था, तो इसका आंसर है हाँ, वो दूसरा भालू था। तो जब वो दूसरा भालू था तो उसने इनके ऊपर अटैक क्यों नहीं किया, क्योंकि वो तो एक जंगली भालू था। अब यहाँ पे दो सही सही आंसर बन करके आता है जो बहुत ही रीजनेबल है। पहला ये कि जो भालू होते हैं वो सूंघने पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं। वो सूंघ करके ही पता लगाते हैं कि कौन प्रे कहाँ पर है, किसके ऊपर अटैक करना है नहीं करना है, फूड कहाँ पे उन्हें और मिलेगा, ये सब चीज़ों को लेकर के। और भालू की जो सूंघने की शक्ति होती है वो डॉग से भी बहुत ज़्यादा होती है। तो कहा यहाँ पे जा सकता है पहला चीज़ ये कि वो सूंघ करके ऐसा डिसाइड कर रहा होगा वो भालू कि उसे लेडी पे अटैक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पहला आंसर तो ये बन गया। दूसरा आंसर ये हो सकता है कि लेडी के पास खुद का भी एक पेट भालू था, यानी जिसे उसे उन्होंने पाल के रखा था, तो इस वजह से उनके क्लोथ्स पे भी कुछ ना कुछ भालू का जो स्मेल रहता है, ओडर रहता है, वो आ गया होगा। तो जैसे ही वो जंगल से गुजर रहे होंगे, दूसरे भालू को ऐसा लगा होगा कि कोई और भालू भी आसपास है, इसलिए वो दौड़ करके आया होगा। तो जब वो सूंघ रहा होगा तो वो भालू डिसाइड कर रहा होगा कि ये जो दूसरे भालू का स्मेल इनके बॉडी पर कैसे आया, या फिर यही सब चीज़ों को लेकर के। तो ये जो दो आंसर है जो कि रिजनेबल है कि उसने क्यों इनके ऊपर अटैक नहीं किया। पहला ये कि सूंघ करके पता लगा रहा होगा अटैक करना है या नहीं करना है। दूसरा कि वो सूंघ रहा होगा कि दूसरे भालू का स्मेल इसके ये जो लेडी है इसकी वजह से क्यों आ रहा है। तो ये रीज़न हो गया। लेकिन इससे पहले अब आपको एक चीज़ और होगा कि जो लेडी ने उसको नाक पे मारा तो उसका जो नाक दो टुकड़ों में टूट गया, तो वो मतलब एक तो आपको अफसोस आ रहा होगा कि बेचारे का नाक टूट गया। दूसरा आप कह सकते हो कि हो सकता है कि अगर वो सूंघ रहा हो लेडी के ऊपर अटैक करने के लिए कि उस पर करना चाहिए नहीं, लेकिन लेडी जो कि सोची होती है कि ये तो उनका खुद का पेट है और बिना डरे उसको नाक पर मार देती है, तो वो डर गया हो, ये हो सकता है, और इसलिए वो वापस चला गया हो। तो इस तरह ये पूरा चैप्टर खत्म होता है। आशा करूँ वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जाने से पहले कमेंट करते जाएं कि आपको ये स्टोरी कैसे लगी और भालू के बारे में जान करके आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में।